हेलो और जा रहा हूं करोलबाग फिर से जैसे आपने हमारी लास्ट क्लिप्स देखी थी ना टूर की नैनिताल की तो भाई उसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम मिरको फेस हुई है तो मिरको यह टैंक बैक की नीटी मैंने ले लिया है और यह जो फॉग लाइड मैंने एज जी और दूसरी अपनी लगाई है छोटी छोटी भाई यह तो फेल होगी महां पर तो भाई अब यह ही जो है इसका सॉलूशन मैं करने जा रहा हूं यहां पर बड़ी लगाने वाला हूं 1208 की जो भीकूशीजा थ्रो देगी वैसे तो मैं रात को राइट करना पसंद नहीं करत कि जो बड़िया बड़िया लेमिनीशन आती है ना उनमें से कोई मिल जा तो वह लगवालू ताकि टैंक जो बच्जा है यार क्योंकि टैंक बैक की ज़रूरत है अब वहां पर नहीं निताल में क्या हुआ था को प्रो की बैटरी चार्ज करने के लिए मैंने चार्जर लग एक मिनट बता रहा है यहां पर पता नहीं दिख रहा है यह देखो एक टैंक बैक से यह निशान आ गया एक यहां आ गया यहां आ गया तो भाई इसलिए इसके उपर हम मैं करवाने लगा हूं लामिनेशन या पीप जो भी होता तो दोस्तों मेरी यह बाहिक अंदर आ चुक लगेगी बड़ी यहां लगेगी और यहां मॉट्राग लगएगा और यहां सोचरां के एक छोटे वाली लगवालों और लाइट फोंसी है यह देखो यह वाली यह है 60 Watt each और बोस 128 Watt अन जी पीपेव बताव जी पीपेव बताव जी पीपेव रहा है वो तैंक टैंक टैं इसके आय के अब शूर्णी और यह बताव है यह संदेर्शालिंटा में ईसकी तोड़ी मोटी यह बन आपटी मैक्स यह बड़े अंब वो तैंक टैंक नमी चरहां बारत सर भी है यह बड़ी यह बड़े है पुड़े अब बाइस अर्शाली फेचा यह इसके लाइप यपे यह बड़ पर दीजने के लिए विए अगे जिए के लिए लिए जो पूर नियुक वरे निखा कि पूरा कर लेता हूं पर निखाएंगे तो प्रच नहीं हम बता रहे हैं कि यह स्टिकर्स आठाने पड़ेंगे बाइया इसमें बिना उसके बेरें ये मुझे वाइरिंग हारनेस के लोट जेल लेगी पूरा काम कर लेता हूं फिर भार निकाल के दिखाएंगे तो लेडिस और जेंटलमन हमारी हमारेन के ओपर ये देखो ये स्टार्ट हो चुकी है फिपिया तो गाइज आप देख सकते ही मेरा फिपियाप कंप्लीट हो गया है बाइक बहुत ही अच्छी लग लिए है नीट और क्लीन विताउट एर बबल काम हुआ है बाकी इसकी क्वा इसकी आपने येलो ये यालो यालो वाइट और इसको जब भी डिपर चेंज करेंगे वाइट इदर आजाएगा ये अपनी हैड़ाइट हो गई अब रेडी है ये आईवे क्रूजिंग के लिए चलते-चलते बाइक पे फील हो रहा है ये वाली लाइट एक परील रही है ब तो दोस्तों कभी भी आप जो ये बड़ी हैवी फॉग लेडियोज करें न तो क्या बोलते हैं पहले बाइक को स्टार्ट कर लें उसके बाद यूज करें ठीक है तो चलो अब मैं आपको इसका लाइट डिखाता हूं रोड प्रेजन्स कैसी इसकी ठीक है चलो तो दोस्तों हम चेक करने आए है रोड प्रेजन्स ऑफ लाइट जो हमने लगवाई है ठीक है अभी तो इस बाइक के अंदर आप देख पा रहे हैं ये सिर्फ हैड लाइट जल यह उपर की यह वाली दोनों छोटी लाइट ठीक है यह इस तरीके से मुझे सेटिंग करनी पड़ेगी इनकी यह देगे है यह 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 देखो बाई यह पीछे से कुछ इस तरीके से दिख रही है और यह इसका एंटीना इस तरीके से ब्लेंक करेगा इसका फोकस जो है अब यह देखो इस तरीके से जो है बाइट चलेगी तो पुरा यह लाइट आएगा यह वाइजर जो हिलता था ना ऐसे इसका भी जुगाड कर लिए यह मैंने क्लैम लगा के ना एज जी जी का यह रबर और यह क्लैम लगा के यह इसको टाइट कर दिया यह हिले गानी जो अब ना तो फ्रेंट में लाइट की कमी है और ना ही बैक में जिशे से आने वालों को भी लाइट भूब देगी और आगे जाने वालों को भी लाइट देगी तो हमारी तैयारी हो चुके अल्मोस्ट बैशन देगी कि अब हम आपको बगवान में चाहतो मातारानी के दरबा के लिए राइड में जाएंगे तब जी लेगे वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल अकों दुआ दुआ दुआ